हेलो फ्रेंट्स में मनीश और मेरे चैनल आलवेज अबल प्रो में आपका स्वागत है अगर आप मेरे चैनल पे नया त्रीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए क्योंकि इसी तरह आईपोन से रिलेटे में चैनल पर वीडियो लेकिया आता है आईएस 14 के फीचर के बारे में और आईएस 14 का बीटा वर्जन में आईफोन 6S में डाउनलोड कर लिया है क्या कुछ नया देखने को मिलेगा इसके बारे हम बात करेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो जो हमें फर्स जो चेंजिस देखने को मिलता है हमें सेटिंग्स बाड़ना आगर आपने वर्जन डाउनलोड कर रखा है तो और यहां से आपको वाल पर में चूस नहीं वाल पर देखने को मिलेंगे फर्स जो आप देख सकते हैं यहां पूरे इमेंट में डीजी के हमें बताया करता है दूसरा जो वालपेपर है आप देख सक बता देता हैं जैसे अमने डार्क मोड किया और आपको स्क्रीन पर देख सकते हैं तो कुछ इस प्रकार से हैं जो नए wallpaper मिले हैं तो डार्क मोड में इस थरीके से आपको देखने को मिलेंगे और लाइट मोड में आपको मैंने बता भी दिया था जिसे लाइट मोर की है आपने हैं तो लाइट वोर में इस प्रेकारस में जो तीन नए वालपेपर नए एड की यह हैं और आइपॉन 12 सीरी है बेखने को मिलेंगे गई बड़ा जो फीचर से हमें देखने को मिलता है वो पिक्चर एंड पिक्चर मॉड और शुबह से मैं इसको यूज कर रहा हूं और यूट्यूब की एप्लिकेशन में यह पिक्चर एंड पिक्चर मॉड का जो मॉड वो वर्क नहीं करेगा आपको मैं बता देता हूं जैसे यूट्यूब को क्लोज करता हूं तो यूट्यूब पूरा एप्लिकेशन क्लोज होता कहीं भी मैं वीडियो की स्लाइट देखने को नहीं मिलती तो इसके अंदर हमें क्या हम आपको बतारा हूं कहीं वैब साइट वगरा पर आप जैसे सफारी ब्राउजर में जाके देख रह देख यहां पर निशा नारा अगर हमको इसको अक्टिवेट करते हैं तहुमें पक्चरंग पिक्चर मोड हमारे जो हो जाएगा उसके बाद यह स्लाइट है देख सकते हैं और जिसे बड़ी करना है यह लाई गोपर यह स्लाइट को तो यहां से आपको क्रोज का निशाना यहाँ जाके आप close करेंगे तब भी जाके slide close हो तो guys YouTube के अंदर यह features हमें देखने को नहीं मिला क्योंकि हम जारातर यूट्यूप बगरा देखते हैं तो YouTube के अंदर picture in picture mode देकने को नहीं मिला शाया शाया से कुछ update आया उसके बाद हमें picture in picture mode YouTube के अंदर भी देखने को यहां से प्लकार और पेप regulators को यहे खरता है तो आप कुछ भी नहीं करना है यहां लगाना है तो आप यहां से इस प्रकार से लगा सकते हैं ठीक है अगर आप स्थे States करने हैं तो यहां से आप Burada का सकते हैं कुछ इस परकार से आपको को मिलेंगे विजेट्स और आप जैसा चाहिए आपकी कस्टमाईज कर सकते हैं अपने फोन को अगया इस चीज को आप बड़ा बढ़ा नहीं पर कर भाएंगे जैसे आपको बताता हूं इसके बड़ा करना तो नहीं हो गाई है अर उसके बाद अगर आपको हटाने भी हैं तो यहां से यहां से यहां से हटा सकते हैं बिलकुल यहां से डिमありがとうございます हुजाए जैसे यह home screen है इसके pages देखते हैं मेरे two pages है अगर इनको hide करना है तो hide भी यहीं से होंगे और जैसे कोई भी application है अगर आपको उसको edit home screen करना एडिट home screen करने के बाद आपको क्या करना है ते बस यह क्liक करना यहां पर यह करने के बाद आपको इस फर्स्ट कर रखा है इस पर हटा दिया मैंने और बस यह क्लिक करते हैं उसके इसके बाद देख सेटेगा इस हमारा तो दूसरा पेज है वह आपको नहीं देखेगा और सीधी एप लाइपरी देखने को मिल जाएगी एप्लिकेशन देखने को मिल जाते हैं और अगर आपको वापिस से आपका पेजस लाना है तो आपको कुछ भी निकरना है आपको वापिस से विजट्स पर क्लिक करना है और यह क्लिक किया उसके बाद वापिस से यहां पर क्लिक किया तो हमें दोनों पेज़ेश वापिस से देखने को मिल जाएंगे तो काफी अच्छा फीचर से बहुत सारी अगर आप पेज़ेश आपकी स्क्रीन पर नहीं रखना चाते तो इस प्रकार से आप अपने फोन के अंदर सेट कर सकते हैं थर्ड फीचर से हमारा एप लाइबेरी के रिगार्डिंग और देख सकते हैं कुछ भी यह मैंने कस्टमाइज नहीं किया यह ऑट्रमेटिकली कस्टमाइज होके ही मिला है तो इसके अंदर देख सकते हैं प्रोडेक्टिविटी के अंदर हमें फाइल मेनेजर वगेरा शॉ तो एबलिकेशन अलफाबेट वाइस है सब्ब्रस आपको यहां पर मिल जाएगी अगर आपको बहुत सारी एपलिकेशन सेर्च करनी नाम से अगर आप भूल गया तो यहां से यहां से आप करके सर्च करके यहां पर भी आप एप्लिकेशन ढूंड सकते हैं काफी अच्छा है और अगर जितनी एप्लिकेशन होगी तो उतनी ज्यादा केटेगरी यहां फोल्डर आपको यहां देखने को मिलेंगी गाइस नेक्स फीचर हमारा आई message से रिलेटेड़ है आई message के अंदर आप किसी से भी बात करते हैं और आप से ज्यादा किसी से बात करते हैं आपके आते हो जिस बिस बी जीस भी परस्टाफ के मेसेज को आप सब से टॉप पे रखना जाते है उस परसंद के मेसज़ रएगा उसको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यह से आपको पीन करना तो तो भी होगा वह आपका मैसेज जो है टॉप पे रहेगा और गाइस कुछ इस प्रकार से आप सेट कर सकते हैं पिंग करके तो टाकि वह टॉप पे रहेगा जो भी आपका और Conversion जीससे भी आप परसंसे बात करते हृँ Hey Siri more Google is प्रकार से वर करेगी पूरी स्क्रीन पर आपको layout देखने को नहीं मिलेगा और जो पिर आप बोलते हैं वागरा थे तो उसके बाद पूरी स्क्रीन पर मेसेज वागरा शोते हैं बट आपको एक छोटे से स्लाइट एन बॉक्स देखने को मिल जाएगा और कुछ इस प्रकार से आपको सिरी आज 14 के अंदर वर्क करती हुए दिखेगी जाइस नेक्स करना है और यहां से आप डिक्लाइन वगरा कर सकते हैं काफी अच्छा फीचर से यह और आयोस 14 में हमें देखने को मिलेगा और खात वर से पबजी वगरा गेम प्ले करते तो उसमें पूरी स्क्रीन पे नौटिफिक्शन आज़ता वह नहीं आएगा आएगा यहां से आप सफारी से रिलेटेड है और सफारी के अंदर हमें बिल्ट इन ट्रांसलेटर का बताया था बट मुझे सुबह से ढूंडा मुझे कहीं नहीं मिला यह फीचर तो जैसे सफारी के अंदर क्या कुछ नया चेंज़ेस हुआ मैं आपको बता देता हूं पहले जैसे आप गूगल देखा मुझे कहीं भी इसके अंदर है बिल्ट इन ट्रांसलेशन का मुझे नहीं देखने को मिला देखा सुबह से मैंने ढूंडा मुझे फीचर नहीं देखने को है बिल्ट इन ट्रांसलेट का सफारी के अंदर मैं देखने को मिले यह फीचर बट सफारी ब्राउजर के अ आपको थर्ड पार्ट एप्लेकेशन डाउनलोड करने की नहीं पड़े की जैसे गूगल ट्रांसलेट वह करते हैं अधिकतर और यह जो एप्लेकेशन ने आप से रिल टाइम में ट्रांसलेट कर पाएंगी जैसे में इंग्लीश में लिखा हाओ और यह तो सपैनिस में देख स आप देख सकते हैं स्क्रीन बें आपको मैं बता रहा हूं बट इसके अंदर हिंदी कहीं भी नजर नहीं आ रही है अगर आपको चेक करना है अगर आपको ट्रांसलेट करना इस एप्लिकेशन का भी यूज कर पाएंगे बट इंडिन विजर के लिए काफी हिंदी होती तो क आइफोन 6S के अंदर यह कल से डाउनलोड कर लिया था और मुझे अभी फिलाल कोई प्रॉब्लम नहीं है यह मैं इसे यूज कर रहा हूं और यूज करने के बाद आपको मैं बताऊंगा इसका फूल रिवियू दूंगा इसके अंदर क्या कुछ मुझे हैंग वगरा इश् आइशनली और वीडियो बना दूंगा और यह वीडियो अच्छी लगाइए प्लीज आपको वीडियो को लाइक और शेयर किजिएगा आप मेरे चैनल पर नहाइप इचनल को सब्सक्राइब जरू कि जब आपको आईपोन से रिडिटर में चैनल पर इसे वीडियो लेकि आ तरेदों थैंक्स वर्वाजिंग